Welcome to zero Se Genius Tak के आज के एक और नए स्पेशल वीडियो quiz test में आपसे पूछे जाएंगे बिल्कुल आपके एग्जाम क्वेश्चन पेपर जैसा जीके जीएस के 20 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। तो आप इस वीडियो quiz test को ध्यान से खेलिएगा, जिससे आपका नॉलेज भी बढ़ेगा और आपका एक छोटा सा टेस्ट भी हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पांच सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है? सही आंसर हो जाएगा option number A Kavaratti. Question number two, Dandi march Gandhi ji द्वारा कब शुरू किया गया था? दांडी मार्च गांधी जी द्वारा कब शुरू किया गया? ये सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मार्च 1930 ईस्वी को गांधी जी द्वारा दांडी मार्च की शुरुआत की गई। क्वेश्चन नंबर तीन, बंगाल में पाल वंश के संस्थापक कौन था? बंगाल में पाल वंश के संस्थापक कौन था? आंसर होगा option number B Gopal. Question number four, uric अम्ल किसमें पाया जाता है? यूरिक अम्ल किसमें पाया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यूरिन, मूत्र में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, दीफू दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? ये सवाल भी हाल ही के एग्जाम में आया था। दीफू दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? आंसर होगा option number B Arunachal Pradesh. Question number six, Bihar का शोक किस नदी को कहा जाता है? बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कोसी नदी को। क्वेश्चन नंबर सेवन, बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी दामोदर नदी। क्वेश्चन नंबर एट, काली मिट्टी को किस नाम से भी जाना जाता है? काली मिट्टी को किस नाम से भी जाना जाता है? काली मिट्टी का एक दूसरा नाम क्या है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी रेगुड मिट्टी। काली मिट्टी का एक दूसरा नाम है रेगुड मिट्टी। क्वेश्चन नंबर नाइन, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा को किस नाम से जाना जाता है? यह भी सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा को किस नाम से जाना जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए मेघना के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, काली मिट्टी का विस्तार कहाँ सर्वाधिक है? काली मिट्टी का विस्तार कहाँ सर्वाधिक है?
आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, महाराष्ट्र में। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पर वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, नीलगिरी पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नीलगिरी पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दोदा बेटा, जो कि तमिलनाडु में स्थित है और ये सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था, दोदा बेटा। क्वेश्चन नंबर बारह, गारो खासी एवं जयंतिया जनजातियां भारत के किस राज्य में रहते हैं? गारो खासी एवं जयंतिया जनजातियां भारत के किस राज्य में रहते हैं? आंसर होगा option number C, Meghalaya. Question number तेरह, लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, छत्तीस। क्वेश्चन नंबर चौदह, भरतनाट्यम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? भरतनाट्यम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? आंसर हो जाएगा option number C, Tamil Nadu. Question number पंद्रह, गोवा किस नदी के किनारे स्थित है? गोवा किस नदी के किनारे स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मांडोवी नदी के किनारे। क्वेश्चन नंबर सोलह, पूना समझौता भीमराव अंबेडकर और किसके बीच हुआ था? पूना समझौता भीमराव अंबेडकर और किसके बीच हुआ था? आंसर होगा option number B, Mahatma Gandhi के बीच, और ये 1932 ईस्वी में हुआ था और ये सवाल इस बार के एनटीपीसी एग्जाम में आया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह, प्रतिवर्ष विश्व कुष्ठ दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व कुष्ठ दिवस कब मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 30 जनवरी को। क्वेश्चन नंबर अठारह, हंटर आयोग की स्थापना किसके शासनकाल में की गई? हंटर आयोग की स्थापना किसके शासनकाल में की गई? आंसर होगा option number A, Lord Ripon के शासनकाल में किया गया था और ये शिक्षा सुधार हेतु अठारह सौ बेरासी ईस्वी में किया गया था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बंगाल विभाजन किसके काल में हुआ था? बंगाल विभाजन किसके काल में हुआ था?
सही आंसर होगा option number A, Lord Curzon के शासनकाल में। और सवाल यहाँ यह भी पूछा जाता है कि बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो 1905 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 20, बंगाल विभाजन रद्द किसके काल में हुआ था? ये दोनों प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बंगाल विभाजन रद्द किसके काल में हुआ था? आंसर होगा option number B, Lord Hardinge द्वितीय के शासनकाल में हुआ था। और कब हुआ था? तो 1911 ईस्वी में बंगाल विभाजन रद्द हुआ था, 1911 ईस्वी में। विश्व भारती विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? ये सवाल पिछले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे। यदि आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो सिंपली आपको अभी शो हो जाएगा, आप क्लिक करके देख सकते हैं। आंसर है option number B, Rabindranath Tagore. Vishwa Bharati विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर। आपके लिए एक सवाल है, पहले आईएएस अधिकारी कौन थे? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर your इसके राइट आंसर। तो आप हमारे साथ रेगुलर जरूर रहिए। यदि हाँ तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि हम आपके सिलेबस के इंपॉर्टेंट सवालों को आपसे पूछते हैं, उसका आंसर भी बताते हैं। यदि आप रेगुलर रहें तो आपका बहुत ही अच्छा होगा। आप अपने टारगेट को फिक्स रखिए, रेगुलर वर्क करिए, आपको सफलता एक दिन में नहीं लेकिन एक दिन जरूर मिलेंगे, लगे रहिए। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।